तो ये है boAt rockerz 255 pro plus. जिस तरीके से इसके नाम बढ़े ना, उस तरीके से इसके features का लिस्ट भी काफी लंबा। इतने features है कि कुछ features में तो प्रॉब्लम है लोगों में कि ये सही से वर्क भी करता है कि नहीं करता। तो मैं सारे कंफ्यूजन दूर करने वाला हूँ। और ये भी आपको देखने को मिलेगा कि इसके जो स्पेसिफिकेशन है और अमेज़न पे जो अपडेटेड स्पेसिफिकेशन है उसमें डिफरेंस देखने को मिलेगा। इसके कुछ सही है तो इसी को मैं मतलब सही क्या कंपनी का बॉक्स है तो उसी का सही होगा, तो मैं इसी के स्पेसिफिकेशन से रिलेटेड सारा वीडियो मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और एक तरीके से कह सकते हो कि Boat की तरफ से एक प्रीमियम नेकबैंड वाले मतलब Earphone है, जिस तरीके से इसके features है इससे ज्यादा आपको Boat में नहीं देखने को मिलता, मतलब किसी कंपनी का प्रीमियम नेकबैंड यूज कर पाओ। और जिस प्राइस रेंज में आता है, मेन बात यह है कि बारह सौ निन्यानवे में आपको देखना, मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, कभी कभी पंद्रह सौ में, कभी कभी बारह सौ में, तो बारह सौ निन्यानवे मतलब तेरह सौ में, तो वो सबसे बेस्ट प्राइस है इसके लिए। पंद्रह सौ में भी ले सकते हो, लेकिन बारह सौ निन्यानवे काफी बेस्ट प्राइस है। तो मैं सारा चीजें आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा देखना। और इस बॉक्स में क्या मिलता है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन पहले ही निकाल चुका हूँ क्योंकि इसी की वजह से आपको पूरा डिटेल कर पाऊंगा। लेकिन फिर भी आपके लिए बॉक्स में क्या मिलता है उसको दिखाने के लिए फिर से अनबॉक्स किया, तो देखते हैं।
ये है आपका प्रोडक्ट का बॉक्स पैकेजिंग जो काफ़ी अच्छा लगता है। दोबारा भी मैं खोल रहा हूँ तो भी, और यहाँ पर स्पेसिफिकेशन तो भरे पड़े, इससे भी ज़्यादा स्पेसिफिकेशन आपको वीडियो में बताएंगे। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर देखिए आपका Earphone देखने को मिल जाता है जो कि सारे कंपनी को देना ही चाहिए अपने बॉक्स में। और उससे भी ज़रूरी चीज़ है जो कि देते ही सब लोग, यहाँ दो एक्स्ट्रा ईयर टिप्स है। यहाँ पर आपको एक स्टिकर मिल जाता है I M A boAt head का, U S B A to C यहाँ पर केबल भी देखने को मिलता है। यहाँ आपको भर भर के प्रमोशन भी किया गया है। और आपको वारंटी कार्ड भी देखने को मिल जाता है एक साल का। पीछे यहाँ पर इस नंबर पर मिस कॉल मार के एक्टिवेट भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको यूजर मैनुअल देखने को मिल जाता है जहाँ पर बहुत सारे स्पेसिफिकेशन डिटेल में आपको समझाए गए हैं। और ये है आपका Boat का नेकबैंड Earphone जिसको मैंने सेटअप करके लगभग एक दिन यूज कर लिया। तो चलिए इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं।
तो सबसे पहले Design एंड build quality की बात करें तो Design में तो आप देख ही सकते हो कि ये थोड़ा बहुत आपको हैवी देखने को मिलता है। जैसे कि इसमें आपको ये दो सिलेंडर देखने को मिल जाता है, क्योंकि इसमें लॉन्ग battery लाइफ है तो इसमें आपको battery देखने को मिल जाता है। उसके बाद इसमें आपको माइक्रोफोन, बटन, Port, ये सारी चीजें देखने को मिल जाता है। और ये जो पूरा Design है आपको फ्लैट देखने को मिलेगा, लेकिन मेन ये जो ईयरबड्स है ना आपको ये थोड़ा हैवी लगेगा, मतलब ये मेटल के हैं पूरा, मतलब ये जो बिल्ड है प्लास्टिक का देखने को मिल जाता है, मतलब हल्के फुल्के प्लास्टिक नहीं, काफी build quality में तो कोई शिकायत नहीं देखने को मिलेगा। और ये मेटल के होने के कारण आपको थोड़ा हैवी लगेगा कान में, लेकिन उतना भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा। इसमें आपको ईयर टिप्स भी देखने को मिल जाता है, एक्स्ट्रा ईयर हुक देखने को मिल जाता है, कान में ज्यादा मतलब अच्छे से फिट हो जाता है। अब Design की बात करी रहे तो इसके Comfortability की बात करते हैं। जैसा कि देखिए नॉर्मली आपको इन ईयर Design वाले आपको ईयर टिप्स वाले देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको काफी अच्छा है, मतलब इसमें पैसिव Noise स्पेसिफिक आपको बॉक्स में मेंशन भी किया गया और काफी अच्छे तरीके से पैसिव Noise cancellation इसका वर्क करता है, मतलब रबड़ की सहायता से बाहर के जो आवाज है अंदर नहीं आने देता। ये काफी अच्छे तरीके से इस Earphone में काम करता है। और जो इसके ईयर टिप्स है ना, मतलब ये थोड़ा जो और नॉर्मली आप देखते होगे टिल्ट वाले तो 45 डिग्री पे टिल्ट होता है, लेकिन ये थोड़ा सा टिल्ट है, मतलब एक सीध वाला होता है एक 45, लेकिन ये दोनों के बीच में थोड़ा सा टिल्ट किया गया 15 या 30 डिग्री पे। तो ये थोड़ा आप जब इसके साथ जो मीडियम साइज वाले ईयर टिप्स लगे थे तो उसको पहन के जब आप मुंडी उंडी हिला रहे थे या दौड़ रहे थे तो गिर जा रहा था। और इसके जो ये वाला एक्स्ट्रा ईयर हुक है ये भी काफी हार्ड है, तो वो भी सही से वर्क नहीं कर रहा था। तो मैंने इसके छोटे वाले पार्ट को जो कि सबसे स्मॉल साइज वाला ईयर टिप्स था उसको लगाकर मैंने इसको पहना और फिर ईयर हुक भी सही से काम करने लगा। लेकिन हाँ, ये हुक थोड़ा बहुत स्लाइटली आपको हार्ड देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप स्मॉल वाला ईयर टिप्स पहनते हो तो काफी अंदर तक ईयरफोन चला जाता है और ये ईयर हुक भी सही से बैठ जाता है। आपको कोई Comfortability में उतना भी बड़ा इशू नहीं देखने को मिल जाता। अगर ये अगर आप ना वेस्ट ईयर टिप्स चुन लेते हो उसके बाद पहनते हो तो काफी लंबे समय तक यूज कर सकते हो। Port एंड connectivity की बात करते हैं तो इसमें आपको टाइप सी Port देखने को मिल जाता है, मतलब यहाँ पर आपको fast charging का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, तो काफी अच्छी टाइप सी तो एक सबसे बड़ी चीज हो जाती है। और नॉर्मली 10 वाट के ही चार्जर से आप चार्ज कर सकते हैं। इसमें एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज प्रोटेक्शन भी है, तो अगर आप नॉर्मली आपके स्मार्टफोन का कोई फास्ट चार्जर है तो उससे भी चार्ज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा। इसमें एस ए पी जो fast charging का सपोर्ट मिलता है उसके वजह से आप 10 मिनट में 10 घंटे का playback टाइम इससे ले सकते हो। और इसमें टोटल आपको 300 mAh की battery देखने को मिल जाती है। अगर आप फुल चार्ज कर लेते हो जो कि लगभग डेढ़ घंटे में चार्ज हो जाएगा, तो आप 40 घंटे तक आप इसको playback ले सकते हो, मतलब इसका 40 घंटे तक यूज कर सकते हो, वो भी 60% वॉल्यूम पे। connectivity में bluetooth का 5.0 वाला वर्जन मिल जाता है, जिससे कि connectivity काफी फास्ट हो जाती है। इसमें dual pairing देखने को मिल जाता है। लेकिन इसका सिचुएशन क्या है कि आपको दोनों डिवाइस को पेयर तो कर ही लेना है और दोनों में bluetooth ऑन है, इसका भी ऑन है, तो दोनों में आपको दिखाएगा कि boAt Rockerz 255 Pro Plus mention दिखाएगा कि ये, और battery इंडिकेटर भी सब दिखाएगा। लेकिन इसके काम करने के features इस तरीके से होंगे कि दोनों में अगर आप म्यूजिक प्ले कर रहे हो तो पहले में म्यूजिक प्ले किए तो उसका इसमें आवाज अगर आने लगा, फिर दूसरे में म्यूजिक प्ले करो तो म्यूजिक तो आगे बढ़ेगा, मतलब म्यूजिक प्ले हो रहा है लेकिन आवाज नहीं इसमें आएगा। उसके लिए पहले वाले को बंद करना पड़ेगा और दूसरे वाले को प्ले करोगे तब उसका म्यूजिक आएगा। तो मतलब एक बार में एक ही का म्यूजिक आपका आएगा, तो ये आप ध्यान रख सकते हो। तो और क्या चाहिए, यही तो होता है dual pairing. अब इसके Remote एंड mic quality की बात करते हैं तो देखिए इसमें आपको जो Remote देखने को मिला, 3 बटन आपको काफी क्लिक ही देखने को मिलेगा, मतलब कुछ इस तरीके से देख रहे हो काफी अच्छे बटन आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये जो बटन के काम करने के तरीके थोड़ा सा डिफरेंस, जैसे कि इसमें वॉल्यूम प्लस माइनस तो वॉल्यूम को आप कर ही सकते हो, बीच में मल्टी फंक्शनल बटन इससे म्यूजिक को पॉज प्ले या फिर कॉल को पिक कर सकते हो, कॉल को कट कर सकते हो लॉन्ग प्रेस से, तो इस तरीके से तो काम आप कर ही सकते हो। लेकिन अगर नेक्स्ट सॉन्ग करना तो ऐसे नॉर्मली क्या होता था कि बीच वाले जो मल्टी फंक्शनल बटन होते हैं डबल क्लिक या ट्रिपल क्लिक प्रीवियस सॉन्ग के लिए करते थे, लेकिन इसमें क्या है कि वॉल्यूम प्लस वाले को लॉन्ग टैप करोगे तब नेक्स्ट सॉन्ग आएगा, माइनस वाले वॉल्यूम वाले करोगे तो प्रीवियस सॉन्ग आएगा। तो ये थोड़ा डिफरेंस है। और ये मल्टी फंक्शनल बटन से आप गूगल असिस्टेंट को मतलब ऑन कर सकते हो। और इसका जो मल्टी फंक्शनल बटन का एक और काम है कि जब आप फर्स्ट टाइम इसको अनबॉक्स करोगे तो उस समय आपको इसको लॉन्ग टैप करना है थ्री सेकेंड के लिए, तब ये पेयरिंग मोड में जाएगा। और उसी तरीके से आप ऑफ भी कर सकते हो इसको टैप एंड होल्ड करके, क्योंकि जो इसका आपको मेटेलिक आपको कनेक्शन देखने को मिल रहा है, इसका कोई भी काम नहीं है, बस ये मेटल है, बस चिपकता है, आप लटका सकते हो इस तरीके से। इसका कोई भी काम नहीं है कि आपका Earphone पूरा ऑफ कर देगा, डिस्कनेक्ट कर देगा, इसका कुछ नहीं है। तो आपको जब भी ऑन करना पड़ेगा तो इसी से ऑन करो, मल्टीफंक्शन बताते हैं तीन सेकेंड के लिए दबाकर और तीन सेकेंड के लिए दबाकर ऑफ भी कर सकते हो। और अगर आपको ऐसे कनेक्टेड है, आप छोड़ दोगे तो कनेक्टेड ही रहेगा, और अगर डिस्कनेक्टेड है, ऐसे पड़ा हुआ है ओपन, तो अपने आप भी ये बंद हो जाएगा कुछ टाइम के बाद। यहाँ पर एलईडी लाइट नोटिफिकेशन भी देखने को मिलता है, जो कि अलग अलग सिचुएशन में कि बैटरी चार्ज कर रहे हो या फिर अगर कनेक्ट है नहीं कनेक्ट है पेयरिंग मोड में, तो अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग तरीके से ये रेड एंड ब्लू टाइप से चल चलता है या चल चल जलता है। अगर इसके mic quality की बात करें तो उसके पहले मैं बताना चाहता हूँ कि इसमें सीबीसी एक आपको Noise cancellation मिलता है, जो कि आप किसी से बात करते हो ना तो आपकी जो नॉइज होती है वो काफी हद तक कम करता है नॉइज, और आगे वाले को अच्छे मतलब आपकी आवाज सुनाता है। तो मैं देख लेता हूँ किस तरीके से इसमें ऑडियो आता है।
ये जो आवाज़ है boAt rockerz 255 pro plus के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है और आप देख सकते हो कि कैसे इसकी क्वालिटी है या सीबीसी जो Noise cancellation में दिया गया है वो किस तरीके से वर्क करता है।
फाइनली इसके म्यूजिक एंड gaming quality की बात करें तो देखिए म्यूजिक के सबसे पहले बात करते हैं, इसमें 10 mm के डायनेमिक ड्राइवर, तो मतलब सराउंडिंग साउंड तो आपको काफी अच्छे डायनेमिक ड्राइवर से देखने को मिल जाता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जो इसमें बेस है ना, सबसे मेन इसका बेस है, मतलब बहुत इसके ऊपर वाले भी अगर 2000 2500 तक भी प्राइस रेंज में अगर चले जाओगे तो उसका भी टक्कर ये कर सकता है बेस के मामले में, काफी नेक्स्ट लेवल। अगर बेस लवर हो तो आप इसका ले सकते हो, जैसे भोजपुरी गाना रिमिक्स डीजे उजे वाला गाना सुनते हो तो। लेकिन अगर आप क्लासिकल गाना सुनते हो तो उसमें काफी ज्यादा सेपरेशन देखने को मिल जाता है, उसमें जो छोटे छोटे बेस होते हैं वो भी काफी क्लियर सुनना है, मतलब इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन ये सारी चीजें आपको काफी अच्छे देखने को मिला है। लेकिन आप अगर हाई वॉल्यूम पे सुनते हो तो आप सुन सकते हो, मतलब बहुत ज्यादा भी नहीं है, लेकिन हाँ वायरलेस Earphone के मामले में काफी ज्यादा प्रॉब्लम वहां देखने को मिलेगा कि हाई वॉल्यूम पे अगर आप बेस वाले गाना सुन रहे हो तो आपको इतना ज्यादा बेस देखने को मिलता है ना कि चुभने लगेगा, जैसे कि कुछ जैसे कान खोदते हो ना तो कभी चुभ जाता है, उस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। तो मतलब दस मिनट से ज्यादा नहीं सुन पाओगे, मेरे सिचुएशन में तो ऐसा ही था। आप देख लेना, मतलब हाई वॉल्यूम पे मैं रिकमेंड नहीं करूंगा बेस वाले म्यूजिक, ऐसे आपको आदत है नॉर्मल वॉल्यूम पे बहुत देर तक सुनने के लिए और हाई वॉल्यूम पे तो आप सुन सकते हो, बेस वाला कोई नहीं सुन सकता हाई वॉल्यूम पे इसमें। तो मतलब जिस प्राइस रेंज में आता है म्यूजिक में तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलता, बेस तो काफी हाई प्राइस रेंज वाले इसमें देखने को मिल जाता है। Earphone में हाई क्वालिटी के म्यूजिक को एक्सपीरियंस करने के लिए अलग अलग तरह के कोडेक देखने को मिल जाता है, मतलब एसबीसी तो नॉर्मल डिफॉल्ट सब में मिलते हैं, लेकिन इसमें डबल एसी और aptX का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। लेकिन इसी में लोगों को कंफ्यूजन है कि aptX इसमें सपोर्ट नहीं करता। मैंने देखा कि एसबीसी तो नॉर्मल प्ले हो रहा था और अगर आप bluetooth के सेटिंग में जाकर देखोगे तो डबल एसी भी आप कोडेक यूज कर सकते हो, जिससे कि आपकी म्यूजिक क्वालिटी का एक्सपीरियंस काफी अच्छा हो जाएगा, मतलब डिटेल वाइज, मतलब उसका रेजोल्यूशन वाइज म्यूजिक का काफी बढ़ जाता है डबल एसी में। लेकिन जो aptX है वो और अच्छी है, तो वो क्यों नहीं इसमें देखने को मिला, यही लोगों का कंफ्यूजन था। देखिए मैं अपना बता रहा हूं जो कि मुझे लगा, क्योंकि देखिए क्वालकॉम का aptX ये कोडेक वाला सिस्टम है, तो इसके दो तीन वर्जन आते हैं। इसके कुछ होते हैं कि हाई रेजोल्यूशन ऑडियो को कोडेक करता है, मतलब ट्रांसमिट करता है, कुछ और चीज के लिए होता है, और एक होता है कि Low Latency Mode के लिए होता था। हमारे हिसाब से जो इसमें Low Latency Mode दिया गया है उसका यूज किया गया है aptX कोडेक का। अगर इसमें बहुत हाई क्वालिटी का होता है अगर Low Latency Mode तो अलग से बटन होता है या स्विच करने का होता है, लेकिन ये बस कोडेक का यूज किया गया है क्वालकॉम के aptX का, सिर्फ Low Latency Mode को इनेबल करने के लिए, क्योंकि उतना भी ज्यादा Low Latency Mode नहीं होता, लेकिन कोडेक की सहायता से जितना हो सकता है क्वालकॉम का aptX कोडेक है उसकी सहायता से करने की कोशिश किया गया। इसीलिए आपको म्यूजिक का bluetooth के सेटिंग में जाते हो तो aptX ही दिखाता है, जो कि मुझे लगता है। आपको क्या लगता है आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हो। तो अगर वही gaming वेमिंग की बात करें तो लेटेंसी वही उतना भी मैंने कहा कि आपको डेडिकेटेड कुछ नहीं मिलता, वो कोडेक का यूज करके थोड़ा बहुत लेटेंसी को कम किया गया है aptX की सहायता से। तो अगर आप gaming करते हो तो देख लो कितनी लेटेंसी देखने को मिलेगा। तो मतलब gaming वेमिंग अगर आप बिल्कुल अभी शुरुआत करो तो उतना आपको नहीं पता चलेगा, लेकिन थोड़ा बहुत भी अगर आप gaming करते हो तो थोड़ा आपको मतलब कॉम्पिटेटिव गेम होता है ये सब, बीजीएमआई ये सब, तो उसमें आपको प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है, थोड़ा डिले देखने को मिलता है। लेकिन आपको अच्छी चीजें वहां देखने को मिला कि आप नॉर्मली वीडियो ऑडियो देखते हो और भी नॉर्मली सारा काम करते हो तो उसमें इसका कोई मतलब लेटेंसी नहीं देखने को मिलेगा। ऐसे नॉर्मली नौ सौ हजार रुपए के जो भी Earphone होते हैं वायरलेस वाले, उसमें थोड़ा बहुत वीडियो में भी लेटेंसी देखने को मिलेगा, लेकिन इसके साथ वो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा और gaming भी थोड़ा बहुत कर सकते हो। मैं रिकमेंड नहीं करूंगा gaming और वीडियो एडिटिंग के। बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था कि इसमें हिसिंग की आवाज आती है, जैसे नहीं होता है कि आप हेडफोन वाले में देखते हो हेडफोन मतलब अटैच करते हो तो थोड़ा हिस हिस की आवाज आती है या फिर खराब हो जाता है Earphone तो एक खड़खड़ाहट की आवाज आती है। तो कुछ लोगों को वो प्रॉब्लम आ रहा था, लेकिन मेरे में मैंने एक दिन दो दिन से यूज कर रहा हूँ, काफी मूवीज भी देख, मतलब काफी नहीं एक ही मूवीज देख, तो उसमें कोई भी हिसिंग फिसिंग की आवाज नहीं आया। जितने भी सिचुएशन बताया गया था यूट्यूब में कि इस टाइम आता है उस टाइम तो नहीं, ये हमें लगता है कुछ कुछ ऐसे मतलब पीसेस निकले होंगे जिसमें ये प्रॉब्लम आ रहा। तो अगर आपको में ये प्रॉब्लम आ रहा तो आप एक्सचेंज कर सकते हो, मतलब रिटर्न कर सकते हो, तो आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। कुछ अदर features की बात करते हैं, इसमें I P x seven का वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंट देखने को मिल जाता है। मतलब I P x seven काफी बड़ी चीज होती है। ऐसे इस प्राइस में आपको I P x four देखने को मिल जाता है। मतलब I P x seven का मतलब कि आप इसमें मतलब बारिश के हल्के फुल्के बूंदे, अगर पसीना भी हाई क्वालिटी का मतलब ज्यादा आता है तो आप उसमें इसको यूज कर सकते हो। I P x four भी उस तरीके के कंडीशन के लिए बेस्ट होता है, लेकिन I P x seven थोड़ा ज्यादा आप समझ सकते हो इस प्राइस रेंज में काफी अच्छे है वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंट के लिए, थोड़ा ज्यादा पानी भी आ जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा। आपको वन ईयर का वारंटी देखने को मिल जाता है। इसके तीन कलर आपको देखने को मिल जाता है, ये ब्लू है, एक ब्लैक और एक ग्रीन देखने को। इसमें मैंने एक और चीज नोटिस किया है कि जब भी आप इसमें कोई काम करते हो, मान चलो इसको पेयरिंग मोड में लाए, इसको थ्री सेकंड के लिए टाइप करके, तो एक आदमी अंदर बोलता है, औरत इस बार खत्म ही कर दिया, औरत नहीं बोलती है, आदमी बोलता है, मतलब आदमी को इंट्रोड्यूस किया गया, मतलब लड़के को या जो भी हो, तो आपको बहुत बार इरिटेट करेगा। जैसे आप म्यूजिक सुन रहे हो या फिर यहाँ से वॉल्यूम अप करोगे फुल, तो फुल वॉल्यूम इस तरीके से कुछ बोलेगा, अगर कनेक्ट हो जाएगा डिस्कनेक्ट हो जाएगा, यहाँ तक कि कॉल भी आएगा तो आपको बताएगा ये कि नहीं रिंग ही सुना दें जो कि मोबाइल का रिंगटोन है वो भी नहीं, आपको बताएगा कॉल आ रहा है, ये आ रहा है, वो आ रहा है, ये सारी चीजें बताने लगता है। और अगर आपका मतलब battery लो होने वाला दस परसेंट से नीचे जा रहा, मैंने ऐसा अभी पढ़ा है क्योंकि इसकी इतनी ज्यादा battery लाइफ है अभी तक तो मैं इसको दस परसेंट तक ला ही नहीं पाऊँ, लेकिन दस परसेंट से जैसे ही नीचे जाता है तो हर एक मिनट में वो आदमी आपको तंग करेगा, battery कम है आप चार्ज कर लीजिए, मतलब कुछ ऐसा बोलेगा। अभी मैंने सोचा नहीं क्या बोलेगा, लेकिन हाँ दस सेकेंड दस परसेंट के बाद आपकी जब battery जाएगी तो हर एक मिनट में आपको रिकम मतलब आपको याद दिलाएगा कि battery कम। अगर हम अपनी Conclusion की बात करें कि आपको ये Earphone लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, तो जिस प्राइस रेंज में आता है और Boat का एक मतलब किसी कंपनी का एक प्रीमियम Earphone ले रहे हो नेक बैंड का, तो आपको काफी इसमें Boat का सिग्नेचर साउंड देखने को मिल जाता है, जो कि उनके सिग्नेचर साउंड है जो भी वो अपना ट्यून किए होंगे, तो काफी अच्छे हैं, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ खराब है। तो ये सारी चीजें इतने features आपको बताए जो कि कोई इस प्राइस रेंज में देखने को भी नहीं मिलता है, तो वो सब चीज को देखते हुए आप प्राइस रेंज देखते हुए आप इसके लिए बेझिझक मतलब जा सकते हो। लेकिन मैं एक चीज और एक्स्ट्रा ऐड करना चाहता हूँ कि बारह सौ निन्यानवे होगा तभी लेना, पंद्रह सौ में भी ये बेस्ट है, लेकिन जब बारह सौ निन्यानवे बार बार आता है, मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया, आप चेकआउट कर सकते हो कि अभी कितने में चल रहा है, तो बारह सौ निन्यानवे में एक्स्ट्रा वैल्यू फॉर मनी है, तो आप बिल्कुल ले सकते हो। लेकिन अभी भी कुछ भी कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके हमसे बता सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।